हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल Ruplal Tech पर। आज के इस वीडियो में हम बताएं कि नए jio phone को Jio POS Plus से चालू कैसे करेंगे, इसकी कंप्लीट जानकारी स्टेप बाय स्टेप देंगे। तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल में कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो इसी तरह का सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए बिना टाइम गवाए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपने Jio POS Plus को यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करेंगे।
सकते हैं।
लॉगिन करने के बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको यहाँ देखिए लेफ्ट साइड कॉर्नर पर थ्री डॉट दिया हुआ है, तो इस पर आपको क्लिक करना है new jio phone activation करने के लिए। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है जियो डिजिटल के वाई सी, तो इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद कुछ आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा तो आपको यहाँ jio phone पर क्लिक करना है। jio phone पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ डन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अगर कस्टमर का आधार कार्ड का क्यू आर कोड स्कैन हो रहा है तो आपको यहाँ फर्स्ट वाला पर सिलेक्ट रहने देना है। अगर कस्टमर का आधार कार्ड का क्यू आर कोड स्कैन नहीं हो रहा तो आपको यहाँ सेकंड वाला को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके कस्टमर का आधार कार्ड यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपका नीचे आधार नंबर डालने के लिए बोलेगा, तो आधार नंबर डाल के आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो चलिए हम यहाँ पर कस्टमर का आधार कार्ड का क्यू आर कोड स्कैन करके आपको बताते हैं। तो चलिए क्यू आर कोड स्कैन करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको कैमरा को क्यू आर कोड के सामने ले जाना है। तो यहाँ पर कैमरा क्यू आर कोड को सक्सेसफुली स्कैन कर लेगा। क्यू आर कोड स्कैन करने के बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखिए सक्सेसफुली वैलिडेशन हो गया है, मतलब Q R code successfully scan हो चुका है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर कस्टमर का आधार कार्ड का फ्रंट साइड अपलोड करना है। यहाँ पर कस्टमर का आधार कार्ड का बैक साइड अपलोड करना है। आधार कार्ड का फ्रंट साइड अपलोड करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद कस्टमर का आधार कार्ड को कुछ इस तरह से कैमरा पर ले लेना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ कैमरे के निशान पर क्लिक करना है। कस्टमर का आधार कार्ड का फोटो सही से ले लेना है। उसके बाद आपको यूज this photo पर क्लिक करना है। अगर आधार कार्ड का फोटो सही से नहीं आया है तो आपको रिटेक पर क्लिक करना है। उसके बाद दोबारा फोटो लेना है। उसके बाद यहाँ पर आधार कार्ड का फ्रंट साइड अपलोड होने लगा। आधार कार्ड का फ्रंट साइड अपलोड होने के बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको सिंपली यहाँ कट पर क्लिक करना है। उसके बाद आधार कार्ड का बैक साइड अपलोड करने के लिए सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आधार कार्ड को भी कुछ इस तरह से फ़ोटो ले लेना है। फ़ोटो लेने के लिए आपको सिंपली यहाँ कैमरे के निशान पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यूज this photo पर क्लिक करना है। आधार कार्ड का बैक साइड भी यहाँ पर अपलोड होने लगा है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ कट के निशान पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। फिर से आपको यहाँ सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखिए कस्टमर का फोटो कैप्चर करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पर आपको क्लिक करके कस्टमर का फोटो कैप्चर करना है, लाइव फोटो लेना है। और यहाँ पर आपका कस्टमर का जो बैकग्राउंड होगा वो वाइट होना चाहिए। वाइट बैकग्राउंड के सामने कस्टमर का फेस लेना है।
फ़ोटो कैप्चर करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको इस तरह से कस्टमर का फ़ोटो ले लेना है। जब तक आपका ये चारों पट्टी ग्रीन नहीं होगा तब तक फ़ोटो कैप्चर नहीं होगा। आपको चारों पट्टी ग्रीन करना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ कैप्चर पर क्लिक करना है। यहाँ पर कस्टमर का फ़ोटो अपलोड हो चुका है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ कट पर क्लिक करना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आपको एजेंट का फ़ोटो लेना है जिसके नाम पर ये Jio POS Plus का यूज़र आईडी और पासवर्ड है, उसका अपना फ़ोटो लेना है। उसका फ़ोटो लेने के लिए आपको यहाँ पर बैकग्राउंड वाइट होना कोई ज़रूरी नहीं है। एजेंट का फ़ोटो कैप्चर करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। अगर आप अपने से फ़ोटो कैप्चर करना चाहते हैं तो आपको यहाँ फ्रंट कैमरा पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका इस तरह का इंटरफेस। एजेंट अपना फ़ोटो लेने के टाइम चारों पट्टी इसका भी ग्रीन होना चाहिए, तभी कैप्चर होगा, नहीं तो नहीं होगा। इस तरह से आपको खड़ा होकर फ़ोटो ले लेना है। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ कैप्चर पर क्लिक करना है। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ कट के निशान पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। कस्टमर का आधार कार्ड का क्यू आर कोड अगर आप स्कैन करते हैं तो यहाँ पर ऑटोमेटिक ही सब कुछ फिल हो जाएगा। अगर आप मैनुअली आधार नंबर डाल के आगे प्रोसीड करते हैं तो आपका यहाँ पर कुछ कुछ भरा हुआ नहीं मिलेगा। तो आपको यहाँ पर डरने की कोई बात नहीं है। जहाँ पर भरा हुआ नहीं रहेगा वहाँ पर आपको अपने से भर लेना है। आधार कार्ड में जो लिखा हुआ रहेगा उसी को भर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अल्टरनेट मोबाइल नंबर एक डालना है जिस पर एक ओ टी पी जाएगा, उस ओ टी पी को आगे आपको काम लगेगा। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करके रिलेशन सेलेक्ट कर लेना है कि ये मोबाइल नंबर किसका है। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर टिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है jio phone. उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पोस्ट पेड पर क्लिक करना है। आपको यहाँ प्रीपेड पर क्लिक नहीं करना है। jio phone activation करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पोस्ट पेड पर क्लिक करना है। अगर आप फर्स्ट वाला इस प्लान को चूज करते हैं तो यहाँ पर एक साल के लिए अनलिमिटेड कॉलिंग देगा और यहाँ पर प्रत्येक महीना दो जी बी करके आपको डेटा देगा। अगर आप किसी का एम एन पी करते हैं jio phone में, अगर आप इस प्लान को एम एन पी प्लान को चूज करते हैं तो आपको यहाँ पर सोलह सौ कुछ रुपया चार्ज कटेगा और यहाँ पर आपका अनलिमिटेड कॉलिंग देगा और दो जी बी करके प्रत्येक महीना देगा डेटा। साथ ही अगर नीचे वाला प्लान चूज करते हैं तो यहाँ पर आपको दो साल के लिए अनलिमिटेड कॉलिंग देगा और प्रत्येक महीना आपको यहाँ पर दो जी बी करके डेटा देगा। उसके बाद अगर नीचे वाला प्लान चूज करते हैं एम एन पी करने के लिए, अगर किसी का एम एन पी करते हैं jio phone में, अगर इसको चूज करते हैं तो यहाँ पर इसको भी दो साल के लिए अनलिमिटेड कॉलिंग देगा और प्रत्येक महीना दो जी बी करके डेटा देगा, लेकिन इसका यहाँ पर दो हज़ार कुछ रुपया चार्ज कटेगा। तो चलिए हम यहाँ पर अभी फर्स्ट वाला प्लान को चूज़ करते हैं। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करके आपको मोबाइल के क्यू आर कोड को स्कैन कर लेना है। जो मोबाइल को आप कस्टमर को देंगे वो मोबाइल का बॉक्स के ऊपर क्यू आर कोड लगा हुआ है, उस क्यू आर कोड को इस तरह से स्कैन करेंगे।
इस तरह से क्यू आर कोड को स्कैन कर लेना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डाल सकते हैं, अगर डालना चाहते हैं तो यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डाल देना है। उसके बाद आप यहाँ येस पर क्लिक करेंगे। येस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ ऐड पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ नीचे ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद सिंपली यहाँ नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका यहाँ कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर कस्टमर का सभी डिटेल्स शो होगा। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर टिक करना है। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा।
आप
जो अभी jio phone का क्यू आर कोड स्कैन किए हैं उसका बगल में लिखा हुआ होगा आई सी सी I D number, उसका लास्ट का फाइव डिजिट नंबर यहाँ पर डालेंगे। इस तरह से आपको यहाँ पर फाइव डिजिट नंबर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर एजेंट ओ टी पी डालना है। एजेंट ओ टी पी में जो आपके मोबाइल पर ओ टी पी आया है आपका सिक्स डिजिट का, वो ओ टी पी यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे ओके पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कस्टमर ओ टी पी। तो यहाँ पर जो कस्टमर के मोबाइल पर एक ओ टी पी गया है, जो अल्टरनेट मोबाइल नंबर डाले थे उस पर जो ओ टी पी गया है उस ओ टी पी को यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर टिक करेंगे। उसके बाद नीचे ओके पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ नीचे वैलिडेट ओ टी पी पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है ओ टी पी वैलिडेशन सक्सेसफुली। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ प्रोसीड पर क्लिक करना है। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, एक बार सिंपली आपको बैक करना है। उसके बाद आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर कस्टमर का सभी डिटेल्स यहाँ पर अपलोड होने लगेगा। यहाँ पर देखिए सभी डिटेल्स कस्टमर का अपलोड होने लगा है। यहाँ पर आपको बैक नहीं करना है और एक एक करके यहाँ पर सभी अपलोड हो जाएगा। उस उसके बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक के बाद आपका जो टोटल बैलेंस कटेगा आपका जियो प्लस प्लस से यहाँ पर देख सकते हैं छः सौ छब्बीस रुपये आपका बैलेंस कटेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर रिचार्ज तो कंप्लीट करने के लिए आपको यहाँ सिंपली कैश पर क्लिक करना है। कैश पर जैसे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ ऑर्डर सक्सेसफुली सबमिट हो गया है और यहाँ पर आपका जो फ़ोन है वह दस से पंद्रह मिनट के अंदर चालू हो जाएगा। और हमारी ये वीडियो कैसा लगा हमें नीचे comment करके जरूर बताएं। और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल में कर दीजिए लेटेस्ट वीडियो इस तरह के सबसे पहले देखने के लिए।